आज जो खबर मिली है ना, सच्ची में दिल ही खुश हो गया। बताऊं क्या है खबर? खबर दोस्तों ये है कि Karan Kundrra और Tejasswi Prakash अगले महीने यानी कि मार्च दो हज़ार तेईस में शादी करने वाले हैं। देखो आपका तो मुझे पता नहीं, लेकिन बिग बॉस में मुझे इन दोनों को देखकर लगा था कि इन दोनों का रिश्ता बिग बॉस के बाद मैक्सिमम एक साल चलेगा और फिर दोनों अलग हो जाएंगे, क्योंकि दोनों शो में इतनी ज़्यादा फाइट जो करते थे। लेकिन इस खबर ने मुझ जैसे और भी कई लोगों को चुप करा दिया। Hi guys, it's me Monika और चलो जानते हैं कि तेजरन की शादी की खबर का कंफर्मेशन किसने दिया और कब और कहाँ है सारे फंक्शंस। और इस खबर को सुनने के बाद Karan Kundrra की एक्स गर्लफ्रेंड अनुषा डांडेकर का क्या है रिएक्शन। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी तरह आप भी छोटे और बड़े पर्दे की गॉसिप में इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। करण ने अपने फैंस के सामने एक इंटरव्यू में इस बात का ऐलान कर दिया कि बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि वो और तेजस्वी मार्च में शादी कर ले। करण का कहना था कि वो कब से चाहते हैं कि वो अपने तेजू से शादी कर ले, पर सिर्फ वो ही नहीं, उनके घर वाले भी शादी के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। बस प्रॉब्लम है काम। करण ने आगे कहा कि वो कब से शादी कर लेते, लेकिन बिग बॉस से निकलते ही तेजस्वी ने नागिन सीरियल को साइन कर लिया और ये शूट अभी ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा और बस इसी चक्कर में वो शादी के प्लान्स को पोस्टपोन पे पोस्टपोन किए जा रहे हैं। और अब करण ने भी एक सीरियल साइन कर लिया है जिसका नाम है तेरे इश्क में घायल, और अब वो भी ऑन एयर आ चुका है। तो ऐसे में करण का कहना था कि वो शादी करने के लिए इतने ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि वो अब डेस्टिनेशन वेडिंग तो छोड़ो, कहीं पर भी शादी करने को तैयार है, फिर चाहे वो फिल्म सिटी हो या फिर किसी सीरियल का सेट। तो इन शॉर्ट करण कभी भी शादी कर सकते हैं और अपने फैंस को चौंका सकते हैं। लेकिन फिर कल रात को अचानक से एक ट्वीट आता है जिस पर करण ने लिखा, I am ready to get married to Tejasswi in March. और इस ट्वीट ने पूरे इंडिया को हिला के रख दिया। वो अलग बात है कि करण ने कुछ ही पल में इस ट्वीट को डिलीट कर दिया और शाई मंकी वाला इमोजी ट्वीट कर दिया, लेकिन देखने वालों ने तो देख ही लिया था। तो भाई करण भाई तो तैयार है घोड़ी चढ़ने के लिए, लेकिन इस बात पर उनकी एक्स गर्लफ्रेंड अनुषा डांडेकर का क्या कहना है? तो अनुषा ने हमेशा की तरह साफ साफ कह दिया कि मुझे इन सब से दूर रखो। आपको Karan Kundrra की जोड़ी किसके साथ बेस्ट लगती है, तेजस्वी या अनुषा? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसी ही छोटे और बड़े पर्दे की गॉसिप के लिए don't forget to subscribe to my channel. Till then good bye guys.